नमस्कार मताम दरलोवनी रियाक्ट नेटिव बेसिक्स पार्ट टू मां स्वागत छा पार्ट वन मां हमले सिंपल अप बनायों जस्मां टेक्स्ट वीउज गर्राइब टेक्स्ट देखाऊने रहलका इस्टाइलिंग गर्रा राम्रो बनाऊने क्याम गरेऊं अब पार्ट व मां चे आमी अलिकती इंटराक्टिव आप बनाऊं शाँ जस्मां यूजर को टाच इमेंड लाइक कसरी हैंडल गर्ने राइ यूजर ले दे कोई इन्फोमेशन हरू इन्पुट कसरी लिने तेलाइ डिस्प्ले कसरी गर्ने मैने मैंने बनने वारे मां सीक्तों यूजर बनाऊं ने आप एस तौर वाणे शा रियाटने डिफ प्रोड़क्टिव एल्ले की गरसा बना है तबे बोड्यर आब की गर्ने वन्ड़ डेसाइड गरने सक्शव भज़ने बने एल्ले मैंला यल्ले next activity किये गरने बन रा दिन्छा रा येसमा predefined list of activity में तब यहाँ बड़ add activity गर नोय activity थपना पनी सखना उन्छा रियक्नेटिव लॉन मन्रा मैं नोय activity थपे मने अब यहाँ डिसाइड गर्दा जाना खेरी यल्ले रियक्नेटिव लॉन मन्रा यमले थपे का activity पनी देखाई भीन छा रा यू अप गरी साके बसी आमेले के सिक्स हों बन्दा खेरी प्रोजेक्षणी प्रोजेक्षरी शेटिव गर्ने रा बेसिक ऀस्टालीग अरू क चर गर्ने कोला सिखी शक्यू पार्ट वर्ण में तेवेर आमी त्योकुरा याँ धोरें उदेनो रद्योकुरा नो धोरें उन्नक लागी यो टुटोरियल मा चाहिने बेसिक कोड मेले सेट अप गरेरा जीटअब मा राहि साय कसु आमी तेसाहिले डाउनलोड गरर यो टुटोरियल सुरू गर्शों त्यो वने पनी केस है न यो टुटोरियल फॉलो गर्नस रो याँ देखना सकनोंचा अलिकति तॉला ब्रांच मास्टर देहाई रासा मास्टर ब्रांच मां कम्प्लीट कोड सा वनेको आप सक्की साय पसिको कोड सा मास्टर ब्रांच मां सा जुनता पाईले रिफ्रेंस को लागी सुरुवात गर्नको लागी चैं यो ब्रांच पड़ इस्टाट ब्रांच सेलेक्ट गर्नस रा इस्टाट ब्रांच मा स्वीच उन्च यो बैसा के बसी याँ क्लोन और डाउनलोड बनेक ढ़ाउमा जानुस त्यां गएर क्लिक गर्नुस तपाई एदी जीट अब चलोन उन जीप फाईल तपाईला क्ति सा जुनलाइ डाउनलोड कर्रा डेक्स्ट पमा राहनास रा यो डाउनलोड भाई सागे ब चैंगे बैसी यो चाना ताई पाईको डेक्स्ट पमा सुलेimämä गएर यां एकफ्ट्राकट गर्नस एकप्स्ट्राक्ट हीयर विंडोस मा उनुँँचा बने पने एक्स्ट्राक फंक्शन उन्चा तपाई सांगा तेस बची त्यो एक्स्ट्राक गरी सागे बची एललाई तपाई ले तर्मिनल मा खोले रहा यहां NPM इंस्ट्राल गरनू परनेंचा जुनामी अवगर सांग तपाईले जीटप बड़ा प्रोजेक्ट डाउनलोड गरर एक्स्ट्राक गरी सागे बची आफनो टर्मिनल मा त्यो प्रोजेक्ट का राहनू बागो शा त्यो डिरेक्टरी बित्र जानूस तपाई गरा मेरो यह फरक परशा तपाईले डेक्स्टप मा राहनू बाशा मैले देक्स्टप मा राहेको थें तर मा डॉकर यूज गर्शु ते बाएर मा डिफ्रेंट लोकेशन मा शु तपाई चाए आपनो टर्मिनल खोले रा आपनो प्रोजेक्ट डिरेक्टरी मा जानूस रा त्यां काया रा यहान चलाउन उन्च बने आन इन्स्टल गर्नूस अथव नोर्ड जेयस अन्पीम चलाउन उन्च बने अन्पीम इंस्टल गर्नूस यो गरिशागे बशी मयले गरिशाये कशु तपाई अपनी एसरी सबोई पाकेज अरी रिजाल्प बायरा इंस्टल उन्च रा डन बने रा आउसा तेथी गरिशागे बशी तपाई मैक मा उन्च बने डाउस ऑटमेटिक रान उन्च सिमिल्लेटर राँनू पर दे ना विंदोउस मा उन्च बने तबाय यंस्टल राम इम्यलेटर रॉन गर्नदर अनि थेश।फ़ स्वें रियाक नेटिब प्रोजेक्ट विद्रबशेरा रियाक नेटिव रॉन आन्डलृड गर्नद य प्रोजेक्ट इमिलेटर मा रॉन हुन्छा, रियल डिवाइस छब आने पनी के फरक पर देना तपाइनले गर्ना सकना हुन्छा तेसपची यो आपको बेशिक लियाउट अरू, मै ले यह सेटप गरदी साये कसु आपला चायने आइकन अरू बनी यूज गरी साके कसु रब बोटन अरू सपई लियाउट मा चायने कुरा हुन्छा अलेली कामबागी छा यहैं तनली यह वार्निंग पंद दिहाई राकोशा द प्रप उन प्रेसिगे रीकवाईड अन बाटन आमले बाटन क्लिक गर्दा क्यों ने बन्ने कुर्या लेहा से नो ते भार यह वार्निंग आई राकोशा यहल ले आईले के पिन गर्दैना रद अब आम्रों काम मनेको यो बटन नर ला एकर कामाँ वायरिंग गरने यो बटन माँ टाचुंदा हेरी डिसाइड गरने काम गरने रद अक्टिविटी अरो थपने रए यहां अक्टिविटी डिस्पले गरने काम आमी अब गर्छां अब आगी डाउनलोड गरेका प्रोजेक्ट लाए आपनो कोड इजी टर्मा खोलनुस माईले विजुली स्टुडियो कोड माँ खोली साके कशु रा कोड खोली साके बची प्रोजेक्ट को रूट डिरेक्टरी माँ आप.js वानने फाइल छा तेला खोलनुस यो हैमरो आपको रूट कमपोनेंट अथवा इंटरी कमपोनेंट हो यस माँ नार्मल कुरा आरू छा आमले अगिलो टुटोरियल मा पनी गरी सायका कुरा आरू छा एक दुटाँ नया बनेको यहां स्क्रोल विउऊ सा अणि तेस्पाची बोटन छा अनि तेस्पाची डेक्स्ट इन्पूर्ट छा अब हेरां शावंद़ पहले यह स्क्रोल विउऊ बनात तो आपको आपको तपहेंगो content एभी एक पेज मा अठाया न वने को Android को अथबा तपाइको mobile को screen मा अठाया न वने एल्ले चाए scrolling capability दीन छा तपाइको content more than viewable screen मन्दा body वाय वने एल्ले scrolling function दीन छा scroll bar अरुद धिये रा user ला तला माथे scroll गरना दीन छा एल्ले तपाइले ओरीजेंटल बनाया और ओरीजेंटल scrolling पनी पनी वनाऊना सक्नोंचा एसमा आमले content container style बनाया इस्टायलिंग देखाशाउं यो इस्टायल दिने कुरा अरू basic इस्टायल अरू आमले अगाडी tutorial में एरी साएकाशाउं यो इसमा और को नोया बनेको button बॉटन आमले react native बड़ा import करेका शाउं यो इल्ले यूज़ गरने तरीका बनेको बॉटन में दुईटा प्राप्ट चाई required प्राप्ट बनेको यो बॉटन यूज़ गरनला योटा title पास गरनू पर सा जुन title चाई यहाँ देखिन चाई यो बॉटन मा देखेको level बनेको इसको title हो तेसपची और को बनेको unpressed बनेको त्याँ ट्यू बॉटन मा यूज़र ले प्रेस गरदा हेरी अचबा टाप गरदा हेरी क्ये काम गरने बनेको रापस गरनू परनेंच त्यों आमी अईले एक सिन्मा गर्शों अनि यहानेरी चाई decided activity देखाऊने to do बनर मा यहाने यहानेरी चाई decided activity देखाऊने to do बनर माईले यहाने कमेंट रहेको चुछू यहारी JSX भीत्र comment लेखने तरीगा बन तमाईले यूएर जानने उन्च आमी चाई javascript expression बना रा अनि javascript के comment लेख्शों यहानेरी अब पहिला कुराया बने का हैमले list of predefined activities बनाऊनू परने उन्चा रा list of activity चेंज उन्चा चेंज उन्चा तेसपची user ले देखा activity थबनू परने उन्चा तेहां बड़ा choice कर रहे यवड़ा activity देहाऊनू परने उन्चा पने का हैमरो component मा आब चेंजेबल डेटा राखनू प पहिला सवेंदा पहिले constructor बनाऊं तपहें object oriented background बड़ा आउनू भाशा बने तपहेंले class constructor को बारे में थास थास हैना बने तपहेंले अलेली पढ़नू बरने उन्चा रा यो constructor ले चाए props बनने argument लिन्चा रा यो constructor बनाई सागे बची super call गरन बर्शा यो बने को आमले चाहिए यो यो app बनने class react native को component बनने class बड़ा एक्स्टेंड गरा साओं रो यो constructor ले parent class को constructor call गरे को अब यानेरी आमी यो component को state लाई initialize कर साओं this.stat state बने रा is equals to अब एसमा आमले क्ये के चाहिए होता बन्दा हरी activity चाहिए हो activity चाहिए हो अग्टिविटी चाहिए हो अग्टिविटी चाहिए होता array हो त्यस पर ची और को बने को selected activity index बने राखसों आमी नौल राखसों आएले selected activity index बने को चेह होता यो मद्देको कुँच आए activity चाहिए अग्टिविटी सालेट गरने बन्र यो index ले दिनछा रहें प्रीदिफाइन लिस्ट अफ अक्टिविटीज बनाऊ कोड इट ब्रिंक वाटर रेस बना चारोड़ा अक्टिविटी आमी राहाँ देस बची अब क्ये गरने ता सेलेक्टेड अक्टिविटी इंडेक्स ला अईले जेरो रहाँ बने को एले जोईले बनी फास्ट अक्टिविटी देहाँ सा सूरुमा खोल दा खेरी अब एलला यहाँ देहाँ नू परेओ कोसर ही देहाँ ने ता यो देहाँ नला यहाँ आमी टेक्स्ट व्यू यूज करूँ टेक्स्ट और टेक्स्ट वित्र क्ये देहाँने ता बन्दा हेरे यू वेरावल को ब्यालू लिये रा आक्टिविटी येवडा देहाँनु परे क्वसर देहाँने ता क्ये गरने यह चैने इस.stat.act activities यह activities को लिस्ट पायो औनि यहाँ चैने इंडेक्स पठानु परे पुन्चाइन लिने बन रहा आरेको इंडेक्स पास करनु परे यह चैने का मढ़ा हो साथा इस.statState.selectedActivityIndex अब सेप गरनास रहा तबाँ का अपलाई रिलोड गर रहा है रहा है यहांचा ने कोड बने रहा यहां रहा अक्तिविटी देहाई साय को सा डिसाइड़ अक्तिविटी में अब यहलाई अलिकते स्टालिंग गरों यहां आमले गवरी साय का साउं इस्टाल गवरने काम इस्टाल स्टाइड डिसाइड टेक्स्ट बने रहा हो अनि तो अक्तिविटी तो इस्टाल आमिया दियू फॉंट्साइज यहलाई 28 पने दियू अनि तेस्पशी फॉंट्वेट दियू यहलाई 900 बोल्ड गरों अनि तेस्पशी यहलाई रिलोड गर रहा है रहा है रोके यह आमले चाय को जस्तो देख्खे को सा अब यहने रे और को युड़ा कुराया इस्टायलिंग मा मत पयला और को नया कुराश्य चिकाऊंशु जस्तो CSS मा आमले क्यास्केडिंग इस्टायल शेट एक युड़ए लाई 23 इस्टायल दिना शक्ते हूं तेस्ते आमले यहा पनि दिना सक्षों कौसरी दिने तबंदा है यह यू इस्टायल मा पास करदा है चें, ऐरे पास करने ये सरी, styles.text, औनी येस मां, पचाडी आउने style लेचें, अगाडी बको install ला, योटे style, दुइटा इस्टाल मात बैन दिननु बको सा, दुइचोटी पास करनु बाको साभने, पचाडी को लेचें, कायम गळ सा, रहे हैं style.text दिये पाशी यो text ले color दिन सा अनि पसादी को decided text ले छे font size रहा font weight दिन सा यह रहा color change भाय की बाया okay color change भाया